नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको इतिहास के उस दौर में लेकर चलेंगे जब भारत की स्वतंत्रता के साथ साथ दलितों के अधिकारों के लिए भी संघर्ष हो रहा था। यह कहानी सिर्फ आज़ादी की नहीं है, बल्कि उन सवालों का भी है जो हमारे समाज के गहरे ताने बाने में बुना हुआ है। आज के इस एपिसोड में हम महात्मा गांधी और डॉक्टर bhimrao अंबेडकर के बीच उस विवाद की बात करेंगे जो दलितों के अधिकार और धर्म को लेकर था। यह एक ऐसा मुद्दा था जिसने भारत के सामाजिक और राजनीतिक भविष्य को आकार दिया। महात्मा गांधी, जिन्हें हम बापू भी कहते हैं, उन्होंने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अहिंसा और सत्याग्रह का मार्ग चुना था। अहिंसा और सत्याग्रह का मार्ग जो है वह मूलतः जो है बौद्ध धर्म से ही संबंधित प्रतीत होता है। उनका मानना था कि हिंदू धर्म में सुधार किया जा सकता है और इस सुधार के जरिए दलितों की स्थिति में बहुत हद तक सुधार किया जा सकता है, लेकिन यह धीरे धीरे हो सकता है। उनके दिल में गहरा प्रेम था सभी के लिए, चाहे वो किसी भी जाति या धर्म के हो, लेकिन अंबेडकर के लिए यह बात इतनी सरल नहीं थी। अंबेडकर जो है इसके लिए एग्रेसिव तरीके अपनाने को सोचते थे। डॉक्टर अंबेडकर ने दलितों के जीवन में जो पीड़ा देखी थी वह गांधी जी ने वह पीड़ा महसूस नहीं की होगी, चूँकि उन्हें जातिवाद का शिकार नहीं होना पड़ा था। उन्होंने देखा कि हिंदू धर्म की जातिवादी व्यवस्था ने दलितों को सदियों से अत्याचार और अपमान के बीच रहने को मजबूर कर दिया था। उनके लिए यह सिर्फ सुधार का सवाल नहीं था, बल्कि मुक्ति का मार्ग था। वह मानते थे कि इस जातिवादी व्यवस्था से छुटकारा पाने का सिर्फ एकमात्र तरीका धर्म परिवर्तन ही है, और इसी वजह से उन्होंने भविष्य में जो है बौद्ध धर्म का रास्ता चुना, जो समानता और करुणा की शिक्षा देता है। चूँकि अंबेडकर का मानना था कि हिंदू धर्म ग्रंथ ही जो है वह जाति व्यवस्था को बढ़ावा देते हैं और गांधी जी कितना भी कह लें वो हिंदू धर्म ग्रंथ में मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते थे। इस वजह से उन्होंने जो है बौद्ध धर्म को चुना। गांधी और अंबेडकर के बीच के विवाद का एक महत्वपूर्ण मोड़ तब आया जब 1932 में ब्रिटिश सरकार ने दलितों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की मांग स्वीकार कर ली थी। अंबेडकर ने इसे दलितों के लिए राजनीतिक स्वतंत्रता की दिशा में एक बड़ा कदम माना, लेकिन गांधी जी ने इसका पुरजोर विरोध किया। उनके अनुसार यह कदम हिंदू समाज को विभाजित कर सकता था। गांधी ने अपने विरोध को इस कदर मजबूती से जताया कि उन्होंने फास्ट अनटू डेथ का निर्णय लिया। यह एक ऐसा क्षण था जिसमें पूरे देश को हिला दिया और फिर जो है अंबेडकर को पूना पैक्ट में जो है झुकना पड़ा। इंडिया के दलित और पिछड़े वर्ग के लोग जो हैं पूना पैक्ट को अपमानजनक तरीके से देखते हैं और इसी वजह से जो है रह रह कर गांधी की आलोचना भी की जाती है। यहाँ पर सवाल सिर्फ अधिकारों का नहीं था, बल्कि उस दृष्टिकोण का था जिसमें गांधी और अंबेडकर समाज को देख रहे थे। गांधी के लिए दलित समाज का सुधार हिंदू धर्म के भीतर ही संभव था, जबकि अंबेडकर का मानना था कि यह धर्म ही उनके दमन का कारण है। अंबेडकर के शब्दों में, मैं हिंदू धर्म में पैदा हुआ, यह मेरे हाथ में नहीं था, लेकिन मैं हिंदू बनकर नहीं मरूंगा।
दोनों महान नेताओं के विचार अलग थे, लेकिन दोनों के उद्देश्य एक जैसे प्रतीत होते हैं। एक ऐसा समाज बनाना जहां हर व्यक्ति को समान अधिकार मिले, जहां कोई भी जाति या धर्म के आधार पर शोषित ना हो। गांधी ने बाद में दलितों को हरिजन शब्द से भी संबोधित किया, लेकिन अंबेडकर इसके खिलाफ थे। उनके हिसाब से यह शब्द संवेदनशील शब्द नहीं था। गांधी के द्वारा दलितों की स्थिति में धीरे धीरे सुधार करने की बात की जाती है, जबकि अंबेडकर के द्वारा यह कहा जाता है कि जो है दलितों की स्थिति में जो है हिंदू धर्म में रहकर बिल्कुल भी सुधार नहीं हो सकता है। और फिर आया वो दिन 14 अक्टूबर 1956, जब अंबेडकर ने लाखों अनुयायियों के साथ बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया। यह सिर्फ धर्म परिवर्तन नहीं था, यह एक ऐसा प्रतीक था, एक विद्रोह था उस व्यवस्था के खिलाफ जिसने दलितों को सदियों से अपमान और पीड़ा दी थी। अंबेडकर के इस कदम से न केवल भारत में दलित आंदोलन को एक नई दिशा मिली, बल्कि यह साबित किया कि यह मुक्ति का रास्ता जो है आपको खुद ही बनाना पड़ता है। गांधी और अंबेडकर के बीच यह विवाद कोई सामान्य मतभेद नहीं था, यह उस संघर्ष का प्रतीक था जो भारत के दलितों के हृदय में सदियों से जल रहा था। मुक्ति पाने का संघर्ष, समानता के अधिकार का संघर्ष। आज हमें यह समझने की ज़रूरत है कि भले ही गांधी और अंबेडकर की राहें अलग थी, लेकिन उनकी मंजिल एक जैसी प्रतीत होती है। भले ही गांधी जो है वो धीरे धीरे उस रास्ते को एक्वायर करना चाहते थे और अंबेडकर जो है एग्रेसिव तरीके से उसको तुरंत एक्वायर करना चाहते थे। इसी वजह से बहुतेरे बार जो है दलितों के द्वारा, पिछड़ों के द्वारा गांधी की आलोचना भी की जाती है। चूँकि हर व्यक्ति के कुछ अच्छे और बुरे पहलू होते हैं, इसलिए हमें किसी की आलोचना करने में कभी पीछे नहीं हटना चाहिए। हम आलोचना भी कर सकते हैं, तारीफ भी कर सकते हैं। तो यह वीडियो कैसा लगा आपको? आज गांधी जयंती 2 अक्टूबर है और इसलिए हमने जो है निर्णय किया कि आज के दिन जो है हम अंबेडकर और गांधी के बीच में जो भी राजनीतिक और वैचारिक मतभेद थे, व्यक्तिगत भी मतभेद थे, तो उनके बारे में बात करें। वीडियो आपको अच्छा लगा तो कमेंट ज़रूर करें और आपको क्या लगता है कि गांधी अपने जगह पे सही थे कि अंबेडकर अपने जगह पे सही थे? और फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।